हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, 19 फरवरी की सुबह मिथुन राशि वाले जातकों का अचानक से भाग्य चमक जाएगा। आपके भाग्य के सितारे काफी बुलंद रहेंगे, जिनकी वजह से आपके जीवन में चल रही समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा तथा आपके परिवार में चल रहे पारिवारिक क्लेश, पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियां, इन सबों से आपको राहत मिलेंगे। आपको बताएंगे 19 फरवरी के दिन ग्रह गोचर काफी नए और काफी सकारात्मक बदलाव कर रहे हैं, जिनका असर मिथुन राशि वाले जातकों के दैनिक दिनचर्या में पड़ रहा है। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों सावधान, अगर आप अकेले हैं तो ही इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी सारी की सारी रहस्यमयी हैं, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए। मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि भगवान विष्णु के दया दृष्टि के नज़रों में आप आ चुके हैं, जिसकी वजह से 19 फरवरी की सुबह व्यावसायिक क्षेत्र में आपके कार्यों की प्रशंसा होंगे, जो आपके लिए आनंददायक रहेंगे। कार्यालय में सहकर्मी सहचारी आपको सहयोग देंगे। सामाजिक रूप से मान सम्मान प्राप्त होगा। मित्रों और परिजनों के साथ आनंद पूर्वक प्रवास कर सकेंगे। व्यापार की दृष्टि से भी लाभदायक समय है। प्रवास या पर्यटन हो सकते हैं। आपको अपने मित्रों से उपहार मिलेगा। नई वस्तुओं की खरीदारी के पीछे धन का व्यय कर सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए समय काफी महत्वपूर्ण रहेगा। मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आपका शुभ समय 19 फरवरी की सुबह से ही शुरुआत हो रहा है, जिसकी वजह से आप हर बात को थोड़ा सा तोल मोल कर बोलें और बड़े से बड़े आपके जीवन में चल रहे पारिवारिक क्लेश और बड़ी से बड़ी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा। आपको बड़ी सफलता हासिल होंगे तथा आपको मेहनत का मीठा फल भी मिल सकेंगे। शनिदेव की कृपा से आपको अपने शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगे। आप नई तकनीकी का उपयोग करके उद्यम का विकास कर सकोगे। नेतृत्व के अनुकूल वातावरण बनेंगे और आपको अगर आप राजनीतिक के क्षेत्र से जुड़े हैं तो आपको बेहतर परिणामों की प्राप्ति होंगे। आर्थिक स्थितियों में पहले से और सुधार होने के योग बन रहे हैं। किसी तरह की नई प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हैं। पैसों की कमी नहीं रहेंगे। वाहन या किसी तरह की संपत्ति भी खरीदने के योग बन रहे हैं। प्रेम जीवन में मधुर रंग खेलते रहेंगे। आप अपने जीवन में प्रेम का संचार कर सकोगे।
अगर आप सिंगल हैं तो आपके जीवन में प्रेम का प्रवेश हो सकता है। कार्य क्षेत्र में सफलता मिलने की प्रबल संभावना है। समय आपके साथ है। कई दिनों से चली आ रही परेशानियों का हल भी निकल सकता है। नए कौशल को आगे बढ़ाने और बेहतर नौकरी प्राप्त करने की संभावनाओं को विकसित करने के लिए समय काफी शुभ है। आपको अन्य स्रोतों से पैसे मिलेंगे और दोस्तों और परिवारों के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा। बहुत से नए व अच्छे कामों की शुरुआत इस समय आप कर सकोगे। इस समय आपका सौभाग्य अति उत्तम है। आप अत्यंत प्रसन्न रहेंगे और भोलेनाथ की कृपा भी आपके ऊपर बनी रहेंगे। भोलेनाथ का स्वभाव बेहद सरल माना जाता है। लोगों की आस्था के अनुसार भोलेनाथ अपने ही नाम की तरफ भोले भंडारी हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे भोलेनाथ की वजह से आप काफ़ी ऊर्जावान महसूस करेंगे। प्यार के मामलों में आने वाला समय काफ़ी अच्छा रहेंगे। मोबाइल फ़ोन से आपको कोई लाभ होने के योग बन रहे हैं। समय पूरा होने से पहले ही आप अपने सभी कार्य को पूरा कर सकोगे। अगर आप बेरोजगार हैं तो आपकी बेरोजगारी दूर करने के प्रयास सफल रहेंगे और कोई नया कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। आपका वैवाहिक जीवन मधुरता से परिपूर्ण रहेंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले जातकों को नौकरी मिलने की संभावना है। आपको अपने भाग्य का पूरा सहयोग मिलेगा। आपके जीवन में कई बड़े परिवर्तन होंगे। विदेश से भी कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। प्यार के मामलों में आप 19 फरवरी की सुबह काफी भाग्यशाली रहेंगे। आपको अपने गुस्से पर काबू रखना चाहिए। यदि आप कहीं निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो अनुभवी लोगों की सलाह अवश्य लीजिए, अन्यथा आपको धनहानि हो सकती है। तथा मिथुन राशि वाले महिलाओं को यह सलाह दी जाती है कि आप अधिक धन के चक्कर में अपनी पूंजी कहीं ना लगाएं। जीवन में सुख शांति का आवागमन होगा और आपको बताना चाहेंगे कि तरह-तरह की योजनाओं को आप बना सकोगे। आपके जीवन में चल रहे सारे क्लेश, सारी परेशानियां दूर हो सकेंगे। आप अपने जीवन में तेजी से प्रगति कर सकोगे। इसके साथ साथ आप अपने सभी कष्टों का निवारण कर सकोगे। आपको बताना चाहेंगे, अगर आप ऑफिस वर्क करते हैं तो ऑफिस में आप किसी काम को पूरा करने में सहकारियों की मदद ले सकते हैं। आपको किस्मत का पूरा सहयोग मिलेगा। लंबे समय से चल रहा किसी कोर्ट केस का फैसला भी आज आपके पक्ष में रहेंगे। परिवार में आपसे तालमेल बना रहेगा। आपका मन प्रॉपर्टी लेने का बनेगा। कारोबारियों को अचानक धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। व्यवसाय, व्यापार, नौकरी में धन प्राप्ति है तो मेहनत के साथ साथ जोखिम बना रहेगा। आपको अपने पिता का और उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। बुद्धि बल के क्षेत्र में आप कार्यरत कर रहे लोगों को उत्साह मिल सकते हैं। अचानक आपको धन की प्राप्ति होंगे, जिसकी वजह से आप अपने जीवन में चल रहे समस्याओं से छुट सकोगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन में जिस भी प्रकार की इच्छाओं को रखते हैं वो आपकी पूरी होंगे। भगवान शनिदेव आपके जीवन में जल्द ही बड़ा बदलाव करेंगे। अगर आप भगवान शनिदेव का नाम लेकर जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में आपको सफलता मिलेंगे। आपको व्यापार के मामलों में जल्दी ही ढेर सारा धन लाभ होने के योग दिख रहे हैं। आप शनिवार के दिन भगवान शनिदेव की पूजा अर्चना करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको बताना चाहेंगे कि बेवजह किसी के साथ लड़ाई झगड़े करने से आपको बचने की जरूरत है। नौकरी पेशा वाले लोगों को अपने वेतन में बढ़ोतरी देखने को मिलेंगे, जिससे आप अपने घर परिवार के सभी कामों को आसानी से कर सकोगे। अचानक ही आपकी मुलाकात अपने बिछड़े हुए प्यार से होने वाली है, जिसके बाद आप अपने पुरानी यादों को ताज़ा कर सकेंगे। शासन सत्ता का सहयोग आपके साथ हमेशा बना रहेगा। सरकारी योजनाओं का आप में से बहुत सारे लाभ उठा सकेंगे। आप अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दिलवाने के लिए अधिक पैसा खर्च करने वाले हैं, जिससे आपके बच्चे का भविष्य भी अच्छा बनेगा। आने वाले समय आपके बच्चे आपका नाम रोशन करेंगे। भगवान शनिदेव की दया दृष्टि आपके बच्चे पर भी सबसे अधिक बनी रहेंगे। आपको बताना चाहेंगे कि आपको लॉटरी या फिर किसी नई स्कीम के जरिए अच्छे से धन लाभ हो सकते हैं। आप अगर किसी को पसंद करते हैं और उन्हें प्रपोज करना चाहते हैं, उसके लिए भी 19 फरवरी का दिन काफ़ी शुभ रहने वाला है। आपके किस्मत में काफ़ी बदलाव होंगे। आप ऊर्जा से भरे रहेंगे। आपके आकर्षक और कुशलता से आपके घर और ऑफिस में सब प्रभावित रहेंगे। आप अपने दोस्तों के साथ कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं। आप अपने खरीदारी पर नज़र बनाओगे, समस्याओं को दिमाग से बाहर खदेड़ सकोगे और आप अपने रोमांटिक ज़िंदगी में भी बदलाव कर सकते हैं। आप पिछले दिनों से किसी प्रकार के संकट में थे, उन सबों से आपको छुटकारा मिल सकेगा। आपको बताना चाहेंगे कि 19 फरवरी की सुबह से महादेव आपके किस्मत में कई बदलाव कर रहे हैं और जिसकी वजह से आपका रुका हुआ पुराना पैसा भी आपको वापस मिलेंगे, आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिलेंगे और आपके भाग्य के सितारे बुलंद रहेंगे। आप किसी लाभदायक यात्रा पर जा सकते हैं। आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे। नए लोगों से जान पहचान बढ़ सकती है और नए कार्यों में आपको कामयाबी मिलने के योग बन रहे हैं। आपके सेहत में सुधार होगा। बच्चों की तरफ से खुशखबरी मिल सकती है। आपको अपनी मेहनत का बहुत ही शीघ्र फल मिलने वाला है। बेरोजगारी आपको दूर कर सकेंगे। परिवार में माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा। आपके जीवन की अधूरी मनोकामनाएं पूरी होंगे। आपके घर परिवार में खुशियां और चहल पहल रहेंगे। आप मानसिक रूप से अच्छा महसूस करेंगे। जीवन साथी के साथ आपका प्यार बढ़ेगा। अनुभवी लोगों की सलाह आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। व्यापार में आपको अच्छा खासा लाभ मिलेंगे। अचानक से आपको धन भारी लाभ हो सकते हैं। लड़ाई झगड़ों से दूर रहने की जरूरत रहेंगे। यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए 19 फरवरी का दिन काफ़ी शुभ रहेगा। 19 फरवरी की सुबह से ही आपके अच्छे समय की शुरुआत हो चुकी है, जिनके कारण आप किस्मत की तरह फूल की तरह चमक उठोगे। आपका तन मन काफ़ी प्रफुल्लित बना रहेगा। कोर्ट कचहरी के मामले आपके पक्ष में रहेंगे। आपके शुभ समय शुरू हो चुके हैं। घर में नए वाहन, आभूषण या पैसों का आगमन हो सकता है। आपके आमदनी के साधन बढ़ेंगे। शनिदेव की कृपा से आपके दिमाग के सभी टेंशन दूर होंगे। आपका या बच्चों का विवाह अच्छे परिवार में तय हो सकता है। आपके कार्य में आ रही बाधाएं दूर होंगी। आर्थिक स्थितियों में सुधार देखने को मिलेंगे। सभी रुके बिगड़े काम आसानी से हल होंगे। अचानक धन का आगमन होगा। घर में धन की बरसात होंगे। आने वाले दिनों में आप बहुत लकी साबित होंगे। पारिवारिक समस्याओं का समाधान होगा। आपका व्यापार रोजगार अच्छा चलेगा। आप अपने कर्ज में भी कर्जों को चुकाने में आप काफ़ी सफल रहेंगे तथा कई अच्छे और सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति भी आप अपने दिन में और 19 फरवरी के दिन कर सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।